सब्सक्राइब कीजिए देशी इंडिया को और दबाईए बेल आइकन को मेरा वीडियो पहले देखने के लिए वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा उसको दबाईए श्कार दोस्तों देशी इंडिया में आपका फिर से स्वागत है आज के इस एपिसोड में आपसे बात करूँगा एक ऐसे कैपसूल के बारे में जो कि आप लोंके लिए सच में बहुत ज़्याद फायदी मन्द होगा क्योंकि मेरे बहुत सारे कमेंट बॉक्स में आया है कि सर मुझे को ऐसा कैपसूल बताइए जो कि मेरे पेट के लिए बहुत ज़्याद फायदी मन्द हो मेरे गैस के लिए बहुत ज़्याद फायदी मन्द हो मेरा पेट रेगुलर बे में साफनी होता उससे भी मुझे बहुत ज़्याद फायदा हो मेरा पेट में हमेसा सूजन रहत तो मैं आपको बताँगा कि आपको इसको किस तरह से यूज करना है कैसे यूज करना है और उसकी साथ-साथ मैं आपको ऐसी टिप दूँगा जो कि आपके पेट के लिए सच में बहुत जादर फायद मंद होगी चलिये मैं इस्टार्ट करता हूँ वीडियो को इस्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ अगर आप लोन रवी तक जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि देशी इंडिया आपके लिए ऐसी अच्छे वीडियो लेकर आता रहेगा जो कि आपके लिए सच में बहुत ज़्यादर फायदे मन्द होगा चलिए मैं इस्टार्ट करता हूँ लेकिन उससे पहले मैं आपको फिर से बता दूँ आप इस वीडियो के अंट देखेंगे तो मैं आपको एक्सी टिप दूँगा जो कि आपके पेट के लिए सच में बहुत ज़्यादर फायदे मन्द यह आपको किसी मेडिकल एक्टूपर बहुत आसानी से मिल जाएगा और हाँ अगर आपको आराइडी के नाम से ना मिले तो आप रेवी पराजॉल डॉंपरडॉन कैपसुल खा सकते हैं जैसे माल लीजे इसकी खाने की जो मतलब जो एज होती है वो 18 साल से उपर वालों को ह इसको बिल्कुल यूज ना करें और इसमें जो रेवी पराजॉल होता है वो 20 एमजी होता है और डॉंपरडॉन होता है 30 एमजी इससे नीचे वाला नहीं खाईएगा इससे आपको पता है कितने अज़ सारे फायदी है और उससे पहले यह आप लाल पट्टी देखना है इस साफ नहीं रहता है तो आप यह कैप्सूल डेली एक खा सकते हैं सोबाइ खाली ठीक है यह थोड़ा बहुत नाश्ता करके भी इसको खा सकते हैं इससे आपको पता कितने सारे फायदे हैं पहला फायदा आपका इसका रेगलर में पेट साफ रहेगा दूसरा फायदा पेट आपको कभी फूलेगा नहीं खाना खाने के बाद थीसरा फायदा आपको कभी गैस नहीं बनेगी प्रॉबलम नहीं होगी तो चिश्टा मैं बीडियो बना रहा हूं उस ताम पर लगभग 38 रुपए के आपको मिलेगा कैप्सूल को नाम है आर आर डी अगर आपको आर डी क चीजे ज्यादा खाते हैं तो किर्पया करके थोड़ा गरम चीजों कम खाईए क्योंकि गरम चीजे ज्यादा खाने से पेड में एसिडिटी और जलन की सिकायत बहुत जल्दी सुरू हो जाती है और उसके साथ-साथ आप शक्र भी कम खाया करिए उससे भी आपको बहुत ज को लाइक करिए और हां मैं आपको और बता दूं आपको इस वीडियो से कुछ भी पूछना हो कि मतलब कोई भी चीज पूछनी हो तो मेरे कमें बाक्स में डालिएगा मैं आपको इसका रिपलाई जरूर दूँगा और आप अपने दोस्तों और सथारों को भी सेर करिए उन करिए झालिए